सब्सक्राइब करें कामता साइबर टीवी को और लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें नमस्कार दोस्तो मैं राजेस कामता साइबर टीवी पे फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ फेस्बुक पे होने वाले फ्रॉड्स के बारे में जी हां फेस्बुक पे अभी तरह तरह से क्राइम हो रहा है उसके अतरीक एक जो बहुत common crime है Facebook पे वो है आपके नाम से Facebook profile बनाना आपके फोटो और नाम का इस्तमाल करना और उसके बाद आपको defame करने के लिए उसे औब्जेक्सनेबल और पर्नोग्राफिक कंटेंट्स को सेयर करना है यह एक बड़ा ही common crime है और इससे बचना आज के समय में हम लोगों के लिए मुस्खिल होता जा रहा है मुस्खिल होने का सबसे बड़ा कारण ये है कि हम लोग अभी तक Facebook का इस्तेमाल नौन सिरियस तरीके से करते हैं हम लोगों को ऐसा लगता है कि Facebook का जो इस्तेमाल है वो बिलकुल safe है और किसी भी तरह से हम Facebook का इस्तेमाल करेंगे तो वो हमारे लिए safe होगा आज मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि यदि आप Facebook का इस्तमाल करना चाहते हैं, यदि आप safely Facebook का इस्तमाल करना चाहते हैं, तो आपको कुछ उसमें settings करनी होगी, otherwise आप बेहद परिसानी में पर सकते हैं, आप legal complication में पर सकते हैं, इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बतलाता हूँ, कि आपको Facebook पे किस तरह की setting करनी चाहिए, लेकि सबसे पहले तो है कि Facebook पे आप एक strong password रखे, सबसे बड़ा condition तो यही है, कि आप एक strong password रखे, strong password का मतलब होता है, कि आप उसमें number रखें, digit रखें, आप उसमें alphabet रखें, symbol रखें, इस तरह से combination बना के रिए यदि आप password रखते हैं, तो वो password जो है strong माना जाता है, कभी भी अपने password को उसमें mobile नमर, या अपना नाम, या अपना बच्चे का नाम, इस तरह के password को कभी नहीं रखना चाहिए, ऐसा करेंगे, तो आपका Facebook जो है, वो आसानी से कोई भी hack कर सकता है, और दूसरी बात ये है कि इसमें, ये जो Facebook messenger पे जो crime हो रहा है, इसमें भी आप Facebook पे, आम तोर पे आप देखेंगे, कि उसमें DP आपका निकाला जाता है, और DP से messenger पे एक profile बनाया जाता है, तो यहाँ पे आपको DP को protect करने के लिए, protect guard करके Facebook पे एक facility है, आप उसका इस्तमाल कर सकते हैं, और अपने messenger को, या आप अपने Facebook का इस तरह के fraud में इस्तमाल होने से बचा सकते हैं, और उसके बाद एक जो महत्पॉंट सेटिंग यह है, कि आप अपने Facebook के privacy सेटिंग में जाएं, वहाँ पर जाकर अपने सारे सेटिंग का एक बार review कर लें, सबसे पहला जो review करना है वो यह, कि आपका यदि mobile नमर आपने दिया हुआ है Facebook पे, तो उसको only में की सेटिंग में चाके उसको only में कीजिए, पब्लिक रखने की अवशक्ता नहीं है, आप यहाँ यह भी कर सकते हैं, कि आप जो भी post डालें, वो post सिर्फ आपके friends देखें, यानि आप friends option भी select कर सकते हैं audience में, या maximum आप friends to friends कर सकते हैं, यह एक अच्छा habit है जो आपको रखना चाहिए, उसके तरिक एक महतपुर्ण बाद जो हम लोगों को खास करके धोखे में डालती है Facebook पे, वो है यदि किसी का friend request आता है, तो उस friend request में यदि आपको 5-6 mutual friends भी दीख रहे हैं, फिर भी आप यदि उन नहीं जानते हैं, तो इस तरह के किसी अंजान व्यक्ति को, किसी भी strangers को अपने friend list में add नहीं किजिए, इस तरह की setting को करके ही आप Facebook पे secure तडिके से safely surfing कर पाएंगे, otherwise आप legal complication में भी फस सकते हैं, financial loss भी आपको हो सकता है, और इस तरह से कई सारी पड़सानियों का सामना आपका जो data है, आपका Facebook पे जो data है, आपके mobile में जो data है, वो सारा भी compromise होने का chance होता है, इसलिए मेरा आप सबसे आगर है, कि आप अपने mobile में, अपने Facebook account में जाकर सारे privacy setting को एक बार चेक कर लें, जितनी भी settings हैं, उसके बारे में अच्छे से समझ लें, यदि आपको कोई confusion है, तो मैं description में आपको privacy setting कैसे की जाती है, उसका एक link दे दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर आप चेक कर सकते हैं, कि किस तरह से setting की जाती है, और यदि आपको Facebook messenger का जो ये fraud हो रहा है, इसमें आप कैसे अपने DP profile को guard करेंगे, इसका भी मैं link description में दे दे रहा हूँ, आप कि उसको देख सकते हैं, धन्यवाद